ये कब्र कश्मीर के अंतिम स्वतंत्र शासक सुल्तान यूसुफ शाह चक की है।
हम्म।
पत्ते में जहर दे के मारा गया था इसको।
इनके बेटे को?
हाँ, याकूब शाह चक को, क्योंकि बागी था ना।
हाँ।
याकूब शाह चक तो इस बात के लिए रेडी नहीं था कि मैं कश्मीर को अकबर के अधीन दे दूं। ये छुप छुप के वार करता रहा।
अधीन दे दूं।
तो ये बंगाल प्रांत का बेशवक परगना था, यानी बंगाल ही स्टेट हुआ करता था।
हम्म। हाँ। कश्मीर के शासक बेसबक में दफन है, ये समझ में नहीं आ रहा है।
मैं बता, कश्मीर का शासक था, चक परिवार से था, चक वंश थे, कश्मीरी और चक, ठीक है।
अच्छा। हाँ हाँ, कश्मीरी चक, अच्छा।
इनफैक्ट ये शासक कम था, कवि ज़्यादा था। 19 जनवरी 1977 को जब शेख अब्दुल्ला यहाँ आए अपनी पूरी, हाँ शेख अब्दुल्ला आए थे, भगवान दास ने अकबर से अनुरोध किया कि मैं एक राजपूत हूँ, मैंने इसे बुलाया था संधि के लिए और आपने संधि ना करके इसे एग्जाइल कर दिया, बंदी बना लिया।
शेख अब्दुल्ला, हाँ। अच्छा। हाँ। एग्जाइल कर
तो ये जगह एक ऐतिहासिक स्थान की जगह एक चारागाह बन गई, ठीक है।
बिल्कुल, हाँ। यहाँ पे
उस समय अकबर की राजधानी आगरा थी और हर बड़ा शासक चाहता है कि उसके पास की चीज़ उसके अधीन हो।
अच्छा। अधीन क्या है इतिहास, क्या बोलते हैं कि किंग ऑफ कश्मीर और ये बेसबक, मतलब कि कश्मीर से बेसबक का क्या कनेक्शन है?
और सिक्योर्ड, इसको संरक्षित किया गया बाई यासिर खान चक।
हम्म हम्म।
ये मेरा नाम है क्योंकि
नमस्कार, प्रणाम, मैं Amit Chaurasiya और आप देख रहे हैं Nalanda dastak. अभी हम मौजूद हैं इस्लामपुर विधानसभा क्षेत्र के बेसबक गांव में, और बेसबक जो गांव है वो बहुत ही ऐतिहासिक गांव है। ऐतिहासिक गांव इसलिए भी क्योंकि जो किंग ऑफ कश्मीर थे सुल्तान यूसुफ शाह जी, उनका यहाँ पे कब्रिस्तान है। इस कब्रिस्तान में उनको क्या बोलते हैं कि रखा गया है अंदर। और यहाँ पे चल करके हम विस्तार से जानेंगे कि ये जो मतलब कि कब्र है इसका इतिहास क्या है। इसके बगल में जितने भी आप खेत खलियान देखेंगे कहीं ना कहीं इनसे अटैच्ड है, मतलब कि इनसे मिला हुआ है, इनसे जुड़ा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है in memory of Sultan Yusuf Shah Chak king of Kashmir. ये बॉर्न हुए थे 1545 में और अ, क्या बोलते हैं कि ऐसी सेशन हुआ था 1580 में। और इसके बारे में विस्तार से हम जान अ, क्या बोलते हैं कि जान अ, यहाँ के जो एक गाइड हैं हम इनसे वार्तालाप करेंगे, यासिर खान जी। यासिर खान जी हैं जो कि मतलब कि इस्लामपुर के रहने वाले हैं और इस्लामपुर के बारे में क्या बोलते हैं कि विस्तार से इनको पता है और कई बार हमारे चैनल पे आकर के इन इस्लामपुर के इतिहास के बारे में, अ, क्या बोलते हैं कि इस्लामपुर के अतीत के बारे में बता चुके हैं। तो यूसुफ, अ, क्या बोलते हैं कि यासिर भाई, सबसे पहले तो स्वागत है मेरे चैनल पे।
धन्यवाद Amit Chaurasiya जी। आप
क्या है इतिहास, क्या बोलते हैं कि किंग ऑफ कश्मीर और ये बेसबक, मतलब कि कश्मीर से बेसबक का क्या कनेक्शन है?
हम्म, ये तो बड़ा अच्छा सवाल किया है आपने। इस बोर्ड पे साफ लिखा है कि जिस कब्र पर आए हैं उसके बारे में डिस्क्रिप्शन है कि ये कब्र किसकी है, कब पैदा हुए, कहाँ उन्होंने शासन किया।
हम्म हम्म बिल्कुल, हम्म हम्म
तो ये कब्र कश्मीर के अंतिम स्वतंत्र शासक सुल्तान यूसुफ शाह चक की है।
हम्म हम्म
ये वो कब्र है जो सुल्तान यूसुफ शाह चक की है।
हम्म
इनके जस्ट बगल में बेटा इनके याकूब शाह चक है और इनके फुट साइड में इनकी वाइफ मलका हब्बा खातून है, जो कश्मीर की मलिका थी, महारानी थी।
अच्छा। और हाँ।
और ये जो और सब छोटी छोटी कब्री हैं इनके सगे संबंधियों की है।
हम्म अच्छा।
अब थोड़ा सा आप हिस्ट्री बता दे।
हम्म
मुग़ल काल के समय तक
हम्म
कश्मीर एक स्वतंत्र शासक मतलब वो देश हुआ करता था अकबर के समय तक।
अच्छा।
मुग़ल तो बारह पंद्रह सौ छब्बीस that means वो बाबर से स्टार्ट हुआ, इब्राहिम लोदी को हराकर वो आया।
हम्म हम्म
बाबर से लेके हुमायूं उसका बेटा, ये भी जब अपने साम्राज्य को देखता था, इतना बड़ा देश और उसमें इतनी बड़ी शक्ति, इतना बड़ा शासक और उसके पास में बसा हुआ इतना सुंदर सा प्रांत जिसको कश्मीर यानी धरती का स्वर्ग कहा जाता है, तो उसकी आंख में हमेशा खटकता था।
हम्म स्वर्ग कहा जाता है, हाँ। हम्म
और हर बड़ा शासक चाहता है कि उसके पास की चीज़ उसके अधीन हो, वहाँ भी उसकी सत्ता हो, उसके अंडर में हो।
अधीन हो, हाँ, उसके अंडर में हो, हाँ।
क्योंकि योद्धा और शासक का ही काम रहा युद्ध करना और अपनी <clears throat> मतलब वो चीज़ों को, साम्राज्य को आगे बढ़ाना, विस्तार करना।
हाँ।
अकबर सॉरी बाबर और हुमायूं ने भी दो बार कश्मीर को अपने अंदर मर्ज करने के लिए, जीतने के लिए युद्ध किया है, नाकामी हासिल हुई।
हम्म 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 अच्छा।
जब अकबर सत्ता पे आया
हम्म
तो उसने भी कश्मीर को अपने अंदर लाने का, भारत के अंदर करने का पूरी कोशिश किया कि मेरे मतलब मुग़ल के अंदर कश्मीर आ जाए।
हम्म
लेकिन कश्मीर की भौगोलिक स्थिति और वहाँ के लोग इस बात के लिए बहुत राज़ी नहीं थे, एग्री नहीं थे।
एग्री नहीं, हम्म
तो अकबर ने भी कई छोटी मोटी सेनाओं के साथ वहाँ पर युद्ध किया, आक्रमण किया कि वो किसी तरह विवश हों, हारें। लेकिन ये लोग भी मजबूत थे, योद्धा थे।
हम्म
अकबर की सेना वहाँ जीत नहीं सकी। उस समय अकबर की राजधानी आगरा थी।
अच्छा।
अकबर इस बात से बहुत क्रोधित था कि एक छोटा सा शासक मेरे दरबार में हाजिर नहीं हो रहा है, सरेंडर नहीं हो रहा है, उस पर मेरा विजय नहीं हो पा रहा है। तो उसने प्लान बनाया कि हम स्वयं और अपनी एक ख़ास टुकड़ी के साथ जो बड़ी संख्या में रहेगी, कश्मीर पर आक्रमण करेंगे और कश्मीर को विजय करेंगे।
हम्म
तो ये बात कश्मीर के शासक जो अभी वर्तमान में यहाँ लेटे हैं, दफन है, जिनकी कब्र है वो,
हम्म कश्मीर के शासक बेसबक में दफन है, ये समझ में नहीं आ रहा है।
हाँ मैं बता रहा हूँ ना, प्लीज़ रुकें थोड़ा।
हाँ हाँ
इसको ये बात राजा भगवान दास ने कही, अकबर के सेनापति ने, कि यूसुफ शाह चक अब तक तुमने ये युद्धें जीती हैं या तुम मुग़ल के अधीन नहीं हो सके, वो एक छोटी छोटी टुकड़ी के साथ तुम्हारी फाइट थी।
हाँ। हम्म। हम्म।
अकबर जब खुद फाइट करेगा तो पूरे कश्मीर को काट देगा, ख़त्म कर देगा, बर्बाद कर देगा।
हाँ। खत्म कर देगा, हाँ।
बेहतर यह है कि वहाँ की प्रजा के लिए और तुम्हारे हित के लिए भी तुम अकबर के दरबार में हाजिर हो, सरेंडर करो, सम्मान से जाओ, ठीक है, उसका सम्मान करो।
हम्म।
तो इसने अपने बेटा याकूब को भेजा कि ठीक है, महान अकबर से कहें कि मैं उनके दरबार में हाजिर होना चाहता हूँ।
हम्म।
लेकिन अकबर और क्रोधित हुआ।
अरे
उसने कहा कि मैंने यूसुफ शाह चक को बुलाया था, उसने अपने बेटे को भेजा।
बेटा को नहीं बुलाया था। हाँ।
उसका क्रोध और चरम सीमा पर था। ये बात यूसुफ शाह चक को पता लगी। ये वहाँ पहुँचा और संधि के लिए बात हुई, लेकिन अकबर इतना क्रोधित था कि किसी कारण से संधि नहीं हुई। भगवान दास इसको मीडिएट कर रहे थे अकबर और यूसुफ शाह चक के बीच में।
हाँ। हम्म।
अकबर ने इसको क्या किया, बैनिश कर दिया, एग्जाइल करवा दिया, यानी बंदी बना दिया। उस समय जब अकबर का साम्राज्य इधर था, मुग़ल थे, तो ये बंगाल प्रांत का बेशवक परगना था, यानी बंगाल ही स्टेट हुआ करता था।
हम्म। हाँ।
अब उससे सब स्टेट पैदा हुए, उड़ीसा या झारखंड, बिहार।
यार अच्छा।
पहले इंटायर बंगाल था और ये बंगाल प्रांत का बेशवक परगना है।
हम्म। हम्म।
आप कागज़ में, डॉक्यूमेंटेशन में देखते होंगे कि खतियान उतियान के ऊपर लिखा रहता है परगना।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
कैडस्ट्रल सर्वे में भी देखेंगे, बहुत सारे और डॉक्यूमेंटेशन में है।
हम्म। हम्म।
परगना दैट मीन्स कलेक्टेरिएट, जो आज के ज़माने में जहाँ डीएम बैठते हैं, जहाँ कलेक्शन होता है, रेवेन्यू जाता है, जहाँ कैदियों को रखा जाता है, जहाँ समस्याएं सुनी, such type of local court, local power station, जहाँ से किसी चीज़ को कंट्रोल किया जाता है, वहीं इसको कैद करवा दिया गया।
हम्म। हम्म बिल्कुल।
यहाँ तोदारमल और मान सिंह इस जगह की देख रेख करते थे, उनके सेनापति थे अकबर के, उनका साम्राज्य तो बहुत बड़ा था।
हम्म।
लगभग दो साल तक यूसुफ शाह चक यहाँ कैद रहे हैं। कई किताबों में दो साल से कम का समय लिखा है, लेकिन लगभग दो साल।
अच्छा।
भगवान दास ने अकबर से अनुरोध किया कि मैं एक राजपूत हूँ, मैंने इसे बुलाया था संधि के लिए और आपने संधि ना करके इसे एग्जाइल कर दिया, बंदी बना लिया, जो मेरी गरिमा पर ठेस पहुंचाता है, कृपया आप इसे आज़ाद कर दें, रिहा कर दें।
हाँ। एग्जाइल कर बंदी बना लिया। हाँ। हाँ।
तो अकबर ने उनकी बात को मानी और इनको स्वतंत्र किया, आज़ाद किया, लेकिन कुछ शर्त रखी कि अब मुग़ल की सेना कश्मीर में जा चुकी है, अब आप कश्मीर वापस जाके अपनी सेना को एकजुट नहीं करने की कोशिश करेंगे, वहाँ मुग़लों का झंडा चल चुका है और मुग़लों का सिक्का चलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इतना बड़ा मुग़ल तो बहुत बड़ा था ना, और अकबर के समय में तो काफ़ी विस्तार हो चुका था और काफ़ी बड़ी शक्ति थी उसकी।
हम्म।
तो ये बात इसको समझ में आ रही थी, क्योंकि ये चक वंश का शिक्षित बादशाह था, सबसे शिक्षित।
अच्छा। हम्म।
इसको कला से, संगीत से बहुत प्रेम था, प्रकृति की चीज़ों से।
हम्म।
इनफैक्ट ये शासक कम था, कवि ज़्यादा था।
ओके, ये सुल्तान जी।
ये अपनी हाँ हाँ ये फ़ारसी में, <clears throat> हिंदी में, उर्दू में कई कविताएं इसने लिखी है। इसको संगीत बहुत पसंद था। और संगीत से संबंधित मैं इसके बारे में बता दूं, जब ये संधि के लिए अकबर के दरबार आया था तो तान सिंह वहाँ कोई राग छेड़ रहे थे, उस राग में कुछ त्रुटि थी।
हम्म। हाँ, तान सिंह, हाँ।
हाँ हाँ, तान सिंह जैसा महान संगीतकार, जो किताबों में मेंशन है ये बात, और उस राग का नाम था कालवंत।
हम्म, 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 बिल्कुल, हाँ।
इसने ऑब्जेक्ट किया कि ये राग जो है, ये नोट जो है इस टाइप से गाना चाहिए था, आपने इस प्रकार से गाया है। और तान सिंह जैसे महान संगीतकार जिसको दुनिया मानती, उन्होंने बात को एक्सेप्ट किया, स्वीकारा।
हम्म। स्वीकारा, अच्छा।
तो इस बात से ही आप पता लगा सकते हैं, समझ सकते हैं कि ये कितना बड़ा संगीत का प्रेमी रहा हो।
सुल्तान यूसुफ शाह।
हाँ, कितनी किताबों में तो लिखा है कि ये सिर्फ रक्कासाओं की महफिल में ही रहता था, यानी गाने बजाने वाले को, इसको सिर्फ संगीत और कला से ही प्रेम थी।
अच्छा।
इसके शासनकाल में दो चार क्वालिटी इसकी बहुत ज़बरदस्त थी।
हम्म।
इसने बहुत सारी चीज़ कर जो है दूसरे जातियों पर कश्मीर में लगता था उसको समाप्त कर दिया। ये अध्ययन करने की चीज़ है, है ना।
हम्म।
हम आपने जो किताबों में 200-400 साल पहले लिखा, कुछ मवेशियों के वध पर इसने रोक लगाया कि किसी को आहत नहीं किया जाए, किसी की आस्था को, किसी के सेंटीमेंट को, क्योंकि जो व्यक्ति कला और संगीत का प्रेमी रहेगा ना, उसको किसी को आहत करने में मज़ा नहीं आएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
उसको तो मज़ा प्राकृतिक की चीज़ों से है, सुंदरताओं से है, आवाज़ से है।
अच्छा, मतलब कि किंग ऑफ कश्मीर अ, इस पे रोक लगाने के लिए मतलब कि एग्री थे।
एग्री क्या, उसने रोक लगाया, उस वक्त तक वो कश्मीर का शासक था, इसकी हाँ क्वालिटी थी।
लग शासक था, किंग था।
ये तो वहाँ अकबर ने इसको कमज़ोर करने के लिए इसकी सत्ता को वहाँ धार्मिक उन्माद भी फैलाया है, खास के आ, मुस्लिम पंथों में उन्माद, जो कई पंथ होते हैं मुसलमानों में, कि वो किसी तरह कमज़ोर हो, लेकिन फिर भी उससे ये कमज़ोर नहीं हुआ।
हाँ। हम्म।
तो <clears throat> जब आप मैं इधर आ जाऊं कि अकबर ने जब इसको यहाँ से रिहा किया, तो फिर अकबर ने इसको अपना सेनापति बना लिया और इस बात को इसने स्वीकार लिया कि अब तो मेरे पास कुछ बचा नहीं उधर, तो इनके सेनापति।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो पहले ज़माने में बड़ी सम्मान किया जाता था लोगों का, क्योंकि शासक था ना, शासक के साथ उसी प्रकार का सम्मान या सलूक किया जाता।
हाँ। बिल्कुल, हाँ। बिल्कुल।
इसको 500 घोड़े का मनसब, दैट मीन्स 5000 हॉर्सेस, घोड़ा, 5 गांव और कुछ पैसा यानी रुपया उस ज़माने का एज ए वजीफ़ा स्टाइपेंड दिया जाता था कि आपके जी निर्वहन के लिए यानी जीवन यापन के लिए, हाँ हाँ भत्ता वो आपको मुग़ल की तरफ से मिलेगा।
हम्म। लो इतना हम तुमको दिए, जैसे अभी रिटायरमेंट में लोगों को मिलता है।
हाँ हाँ यस ऑब्वियस। फिर वह इसी तरह मुग़ल की सेना में सम्मिलित हो गए।
हम्म।
मुग़ल से सबसे अंतिम में विजय होने वाली जगह उड़ीसा है।
हम्म।
उड़ीसा सबसे अंतिम में मुग़ल से विजय हुआ। अकबर ने सब प्रांत जीत लिया था ऑलमोस्ट, उड़ीसा पर वो जीत नहीं पा रहा था क्योंकि वहाँ अफ़गानिस्तान का एक शासक था कतलू खान लोहानी,
अरे ते
और वो बड़ा ही ख़तरनाक योद्धा था।
हम्म।
तो अकबर ने उस जगह को जीतने के लिए इनको और वो एक हाँ महेश दत्त और इस कुछ और लोग हैं विशेष जिनका नाम अभी मैं मिस कर रहा हूँ, इनको भेजा।
इनको भेजा। हम्म।
उड़ीसा के जगन्नाथपुरी में ये फाइट हुई है, युद्ध हुई है और अकबर वहाँ पे जीता, युद्ध विजय किया अकबर ने।
अच्छा। हम्म। हम्म।
इसमें इसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है।
अच्छा, मतलब कि उड़ीसा जीतने में किंग ऑफ कश्मीर का अहम भूमिका थी।
बहुत जगह वो वो एज ए सेनापति गया था, एज ए कमांडर वो लीड कर रहा था उस, उस जंग को।
हम्म, हम्म, हम्म।
लोग कहते हैं कि वहाँ ये बीमार हुआ, उसको फीवर आया। कुछ लोग बोलते हैं युद्ध में ये घायल हुआ और घायल होने के बाद कुछ दिन तक घायल अवस्था में रहने के बाद वहाँ इसकी मृत्यु हो गई।
हम्म। अच्छा, किंग ऑफ कश्मीर का।
हाँ, इसकी लाश को, इसके शव को जब Kashmiri chak, वो जो गांव पीछे आप देख रहे हैं जो आने में मिला था, आज अकबर ने इसको स्वतंत्र करके जो मनसब दिया था, जो ज़मींदारी दी थी, तो एक गांव दिया था जिसका नाम Kashmiri chak रखा।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, वो हर कर दूसरा, हाँ। हम्म। हाँ।
कश्मीर का शासक था, चक परिवार से था, चक वंश थे, कश्मीरी और चक, ठीक है।
अच्छा। हाँ, हाँ, Kashmiri chak, अच्छा।
उसके निवास स्थान लाया गया। शाह अबुल माली नाम का व्यक्ति था जिसके शव को लेकर आया था, क्योंकि वो उसका संबंधी था। जब आप किताब पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि उसके परिवार में उसका शादी था और ये रिलेशन था।
हम्म, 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 हम्म।
ये तो यही बेसमक परगना में ला के उसको दफन किया गया, क्योंकि ये पुरानी जगह थी।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
यहाँ कब्र में इसको हाँ यहाँ दफन किया गया।
दफन किया गया है।
दफन का डेट भी लिखा है कि कब इसको ब्यूरीट किया गया ना, वो मेंशन है।
हाँ, हाँ,
और उसके बगल में उसके बेटे याकूब शाह चक, जो कुछ दिन तक गोरिल्ला वार अकबर से करता रहा।
हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, गोरिल्ला वार।
ये कश्मीर को, हाँ, ये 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 सरेंडर नहीं किया था, इसका बाप सरेंडर कर गया था यूसुफ शाह चक, लेकिन याकूब शाह चक तो इस बात के लिए रेडी नहीं था कि मैं कश्मीर को अकबर के अधीन दे दूं।
हम्म, हाँ।
ये छुप छुप के वार करता रहा।
अधीन दे दो,
किताबों में कि इसने तीन साल तक युद्ध किया छुप छुप के, लेकिन लास्ट में अकबर ने, अकबर की सेना ने इसको, कासिम खान ने, उसका सेनापति ने इसको पकड़ा है वहाँ से, पकड़ के वो लाया रोहतास, वहाँ किले में रखा है।
दबोच लिया। हाँ, हाँ, हाँ,
और कुछ किताबें हैं जिसे बरिस्तान शाही, तारीख़ कश्मीर, हिकायत कश्मीर, तो बरिस्तान शाही में ये लिखा है, जो उसके ज़माने की किताब है, कि इसको दस मुहर्रम, जो मुसलमानों का एक मंथ होता है, पान के पत्ते में जहर दे के मारा गया था इसको।
तो हम्म, इनके बेटे को?
हाँ, याकूब शाह चक को, क्योंकि ये बागी था ना, मुग़ल की सेना ने इसको हाँ हाँ वार कर रहा था।
हाँ, छुप छुप करके वार कर रहा था। हाँ,
खैर ये तो और बहुत लंबा इतिहास है, जब आप किताब पढ़ेंगे, जो रिटर्न डॉक्यूमेंट है उसको देखेंगे तब समझने के।
लंबा चले, बिल्कुल। हाँ, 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 हाँ। अच्छा, ये जो शिलापट यहाँ पे लगा हुआ है, क्या बोलते हैं यासिर भाई, शिलापट में क्या क्या लिखा हुआ है, इसका बारे में थोड़ा सा वर्णन कर दीजिए।
ये बहुत सिंपल है, ये ये उर्दू में लिखा, अरबी में लिखा है कि ईश्वर के नाम से शुरू, जो बड़ा दयालु है और किसकी याद में बना है, है ना, इन the memory of, किसके याद में।
हम्म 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 हम्म
सुल्तान, that mean सुल्तान शासक को बोलते हैं, सुल्तान उर्दू शब्द है।
हम्म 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 बिल्कुल।
कौन थे? तो यूसुफ शाह चक। कहाँ के क्या थे? किंग ऑफ कश्मीर थे।
हाँ हाँ हाँ, हम समझ सकते हैं।
सुल्तान एक उपाधि है, मतलब हाँ। ये कब पैदा हुए, असैसिनेशन इसका कब किया गया है ना, कब मृत्यु हुई, एग्जाइल मतलब इनको बंदी बनाया गया कब, किसके द्वारा, एग्जाइल बाय एम्पायर अकबर, यानी अकबर के द्वारा किया गया 1586 में।
हाँ। हम्म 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 हाँ।
डेथ इन जगन्नाथपुरी उड़ीसा, यानी इनकी यस यस जगन्नाथपुरी उड़ीसा में है, बहुत फेमस जगह है।
अच्छा, वो जो बता रहे थे कि तबीयत खराब हुआ था कि घायल हाँ। हाँ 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 हाँ, ये है बिल्कुल।
आप कब हुई? तो 22 सितंबर पंद्रह सौ बानवे एडी में। ब्यूरीड एट बिस्मक, यानी दफन कहाँ है, इनकी समाधि कहाँ है, बिस्मक में है, है ना।
हाँ।
दिसंबर इतना इतना को ब्यूरिड किए गए, है ना।
अच्छा, हाँ।
वो तो इनकी मौत का लिखा है, 22 सितंबर पंद्रह सौ बानवे ब्यूरिड है ये।
हम्म
और उसके बाद लिखा है कि ये, ये जो है ना, ये पत्थर किन्होंने लगाया, जिनका नाम है, है ना, इस पत्थर को जिसको जिन्होंने ये खर्च किया उस पत्थर के लिए।
हम्म अच्छा।
और बाकी ये दीवार जो बनाया, this symmetry, यानी सिमेट्री बोलते हैं समाधि को, हाँ, ग्रेवयार्ड को, वाज रीबिल्ड, दोबारा से बनाया गया।
हम्म हम्म हम्म, समाप्ति को, हाँ। हम्म
पहले भी बना हुआ था, ये रुइंड हो गया था, टूट गया था, हाँ, इस पर जानवर चढ़ते थे।
टूट फूट गया था, हाँ।
और सिक्योर्ड, इसको संरक्षित किया गया बाई यासिर खान चक।
हम्म हम्म हम्म
ये मेरा नाम है क्योंकि मैं इसी Kashmiri chak से ही हूँ। मेरे वालिद की यानी मेरे पिताजी की पैदाइश यहीं है, मेरे दादा यहीं रहते थे, वो लोग विस्थापित हुए थे जब देश में कुछ उन्माद फैला था तो उन लोग इस्लामपुर चले गए थे, मेरी पूरी फैमिली।
अच्छा।
तो <clears throat> मैंने उसको लिख दिया।
हम्म हम्म हम्म। कहीं ना कहीं कनेक्शन है आपका भी है।
और मैं, मैं इस तमाम कब्रिस्तान, दरगाह, मज़ार या समाधि जो आप कहें, इसका कस्टोडियन हूँ, जिसको उर्दू में मुतवल्ली कहा जाता है।
हम्म हम्म हम्म, दो हजार सोलह में करवाया था।
जैसे हाँ, जैसे आप मठाधीश बोलते हैं किसी मठ का, मैं हाँ, और मैंने कब करवाया है इसको, 2016 में।
मठ का, हाँ। हम्म सोलह में।
तो ये इंटायर बाउंड्री जो है ना, मैंने अपने खर्च से, किसी शख्स ने जो पत्थर इसमें लगवाया है, जो इसके चाहने वाले थे इस जगह के इतिहास के, उनका भी नाम मैंने बड़े अक्षरों में दे दिया।
हम्म अच्छा अच्छा, आ- अब एक आखिरी सवाल ये भी होगा कि अब इत- किस कश्मीर के किंग थे, मतलब कि बहुत बड़े स- मतलब कि लोग रहे होंगे सब, जैसा कि आपने बताया ही, तो इतना मतलब कि भेदभाव क्यों हो रहा है इस जगह से बेसवक, मतलब कि समझ रहे हैं?
Why not. ये बड़ा दुर्भाग्य की बात है।
हम्म
19 जनवरी 1977 को जब शेख अब्दुल्ला यहाँ आए अपनी पूरी, हाँ, शेख अब्दुल्ला आए थे, कश्मीर के जो मुख्यमंत्री थे, वो अपनी पूरी टीम के साथ आए थे।
शेख अब्दुल्ला, हाँ। अच्छा।
बिहार सरकार के भी कई गणमान्य मंत्री थे, कई इतिहासकार थे, जिसमें एक पद्मश्री से सम्मानित एम वाई तैंग, मोहम्मद यूसुफ तैंग, वो एक बहुत बड़ा रिसर्चर है, वो खुद यहाँ आए थे।
हाँ। हम्म
उन्होंने।
इस जगह के संरक्षण की बात की, लेकिन दुर्भाग्य से हमारे दादा श्री की भी मृत्यु हो गई और वो लोग भी फिर दोबारा इस पर ध्यान नहीं दिए।
अच्छा, अच्छा, हाँ।
तो ये जगह एक ऐतिहासिक स्थान की जगह एक चारागाह बन गई।
बिल्कुल, हाँ।
ठीक है।
यहाँ पे भेड़ बकरियाँ चरती है, गाय भैंस चरते हैं।
हाँ हाँ, यस, बिल्कुल।
हाँ।
और चूँकि लोकल को बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान नहीं रहा या उन्होंने इंटरेस्ट नहीं लिया, लोकल नहीं मिले, कभी इस बात को सरकार तक नहीं ले गए कि इसको संरक्षित किया जाए।
इंटरेस्ट नहीं लिया, वो सब स्वाभाविक सी बात है।
देखिए, छोटी मोटी कहानी सबको मालूम है कि कश्मीर का शासक था, शेख अब्दुल्ला जी आए, फलाना वहाँ पर रहते थे, लेकिन उन्होंने कभी ऐसा नहीं सोचा कि अगर इसको संरक्षित किया जाए, इसको टूरिज्म मैप पर ला दिया जाए, जिस तरह से बिहार सरकार हर चीज़ों को संरक्षण करना चाह रही है, हैं, तो लोग जो है ना, कई सैलानी, कई स्टेट के लोग यहाँ आएंगे, है ना, इसको जब विज़िट करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा साधन डेवलप होगा और इससे कई चीज़ें रोज़गार मिलेंगी।
शासक है। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ। यहाँ पे आएंगे, हाँ बिल्कुल। लोगों को रोजगारें मिलेगी,
रेवेन्यू तो ऑब्वियस जनरेट होता है। आप एक मंदिर या मज़ार दरगाह के बाहर जाएं तो दस फूल वाला ही खाना खा रहा है, तो है ना, या दस प्रसाद बेचने वाला खा रहा है।
जनरेट होगा, हाँ। बिल्कुल, हाँ। हम्म।
कुछ चीज़ें लोगों के जहन में नहीं आया। मैंने जब 2013 में इस चीज़ को स्टार्ट किया, क्योंकि पूर्व में हमारे दादाजी मुतवल्ली थे, फिर हमारे चचा रहे, तो लोग ऐसा भयभीत हो गए हमसे जैसे हम कोई <clears throat> वो दूसरे कंट्री से आए हैं और इस ज़मीन को उठाएंगे और लेके चले जाके कहीं विस्थापित कर देंगे।
हम्म। हाँ। और लेकर के चले।
मैंने उनको बार बार समझाया कि ये तमाम जो ज़मीनें हैं, ये तमाम भूमि है, बिहार राज्य सुन्नी वक्फ बोर्ड में रजिस्टर्ड है, जिस तरह से न्यास बोर्ड होता है, यानी इस ज़मीन को ज़िंदगी में कोई नहीं बेच सकता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये एक अपराध की श्रेणी में आता है, आपको जेल हो जाएगी। और ये सरकार के यहाँ सब डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंटेशन है हर चीज़ की कि कितनी ज़मीन है, क्या है। ठीक है कि यहाँ पर केयर नहीं हुआ, बाउंड्री नहीं किया सरकार ने। इसके लिए मैं 2013 से इतना चिट्ठी लिखा हूँ कि आप कोई ऐसा अधिकारी मुख्यमंत्री से नीचे सीओ तक आ जाए या इधर मुख्यमंत्री से लेकर प्रधानमंत्री चले जाएं। मैंने इवन की कश्मीर सरकार को, कश्मीर के गवर्नर को, जितने लोग हैं सभी को चिट्ठी लिखा है मैंने कि प्लीज़ हाँ इसको संरक्षित किया जाए।
लेकिन इसको संरक्षित किसने करवाया?
ये पूरे देखें, लगभग चार एकड़ से बड़ा कब्रिस्तान है ये यहाँ पे, ठीक है, जो बिहार राज्य सुन्नी वक्फ बोर्ड में रजिस्टर्ड है।
हम्म, हम्म, हम्म। मतलब बिहार सरकार को भी पता है कि यहाँ पे किंग ऑफ कश्मीर का दरगाह है।
हाँ बिल्कुल, जो सुन्नी वक्फ बोर्ड में रजिस्टर्ड चीज़ है ये, आज नहीं, ये कितने सालों से रजिस्टर्ड है। मेरे दादा श्री मुतवल्ली रहे, मेरे मठाधीश रहे, कस्टोडियन रहे, मेरे चचा रहे स्वर्गवासी है।
बिल्कुल। हम्म।
उसके बाद मैं 2014 में बना हूँ।
हम्म।
मैंने देखा इसकी जो दुर्दशा देखी, जो हालत देखी, तो मैं मजबूरन यहाँ आया और इसको कई कोशिश करके, सबसे पहले तो मैंने यहाँ पर गोईठा पसारते थे लोग, यहाँ पर हम हाँ, तो उनको क्या पता कि ये ऐतिहासिक भूमि का क्या महत्व है।
हम्म, और अभी भी बाहर में पसारते हैं।
वो समझ रहे थे कि हम इसमें आके खेती करेंगे। मैंने उनको कितनी बार समझाया।
कि भाई हम यहाँ खेती करने नहीं आए हैं, जिस जगह के पास आप हैं ये एक बड़ा ऐतिहासिक भूमि है, इस इतिहास से आपको कितना फ़ायदा है जो बाद में आप समझेंगे।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
खैर मैंने संरक्षण के बारे में लिखा, सरकार को लिखा, इसकी ओर ध्यान केंद्रित करवाया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ हुआ नहीं।
लेकिन किस हम्म,
हाँ, एक बार 2018 या 19 का वक्त था जब तत्कालीन डीएम त्यागराजन जी थे, मुख्यमंत्री सचिवालय से फ़ोन आया, वो कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला ने स्वयं ट्वीट किया नीतीश कुमार जी को कि कश्मीर से दूर हमारे बादशाह की कब्र है आ और ये इस हाल में है, मैंने पेपर में पढ़ा।
त्यागराज।
तो भाई डीएम साहब आए, जितने अधिकारी आए, दो दिन में पूरी नापी हो गई, पूरा वो प्रोजेक्ट बन गया, घेरने का एस्टीमेट सब है मेरे पास।
हाँ, लेकिन हुआ कुछ नहीं।
डीएम साहब चले गए दूसरे ज़िला और मुख्यमंत्री के सचिव जी का मेरे पास फ़ोन आया, कई और गणमान्य व्यक्तियों का आया कि भाई हम लोगों को जहन में नहीं था, इसको घेरा दिया जाए, ये विवाद न उत्पन्न हो कि उनके गिरे ज़िला में है।
गया जिला चले। हम्म हम्म।
लेकिन मैं चूँकि अब ज़्यादा इसलिए नहीं बोल सकता हूँ कि मुझे नीतीश कुमार को ख़राब नहीं कह सकता हूँ मैं, क्योंकि उन्होंने इतना काम किया है कि अगर ये काम बाद में भी होता है तो समझो कि वो मेरे गार्जियन स्वरूप हैं।
अच्छा। हाँ। अच्छा अच्छा।
जिस दिन उनके कान में ये बात गई या ज़िला अधिकारी जी अभी जो वर्तमान है, तो वो हाँ पूर्व ज़िला अधिकारी या मेरी फ़ाइल जब देखेंगे वो ज़िला में कि इससे संबंधित कितनी तरह की चिट्ठी आई है इसके संरक्षण और बचाव के लिए, तो मुझे आशा है कि आपका वीडियो देखने के बाद वो फिर आएंगे और अबर में इसकी घेराबंदी हो जाए।
हम्म, शशांक हम्म। फिर आएंगे, बिल्कुल आएंगे। घेराव। अच्छा एक बात और बताइए, क्या बोलते हैं यासिर भाई कि वो जो किले की गढ़ के बारे में जो बात कर रहे थे, गढ़ भी यहीं पे है अगल बगल में?
हाँ यस, हाँ बिल्कुल, आप सुने, गढ़ एक मिट्टी का टीला जैसा है, हाँ मतलब हिप है, ढेर है, उसको वो घेराबंदी करवा दिया गया, ठीक है, लेकिन जहाँ एक शासक लेटा है, दफन है, उसको आज तक इस तरह से, मैंने बताया ना कि दो, आप प्लीज़ एक बार आएँ, आप जब देखेंगे कि 2013 से पहले ये इस मटेरियल का बना था, ये सुर्खी मिट्टी का बना हुआ कब्र है, गौर से देखें आप, ये इस चीज़ों का, हाँ मैंने इसको रिकंस्ट्रक्ट करवाया है, ये सब देखें आप जो अभी भी है, मैंने रिकंस्ट्रक्ट करवाया है सभी कब्रों को।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म, हाँ। हाँ, उसको नहीं हुआ। हाँ। हम्म। अच्छा, हाँ हाँ, रेड। हम्म। ला हाँ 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 हाँ।
वो देखें, वो भी जो है ना,
सब मतलब कि पहले मिट्टी का था।
है ना, वो उस ज़माने के मटेरियल का बना हुआ, सब टूट, बच्चे इस पे खेलते थे, कोई इस पे कांच पीस रहे हैं, कुछ।
हम्म हम्म हम्म। मतलब हम्म हम्म हम्म, देखिए सब गेट वेट सब टूट गया है।
अब देखें ना, अब ये कब्रगाह की गेट है, यहाँ तो लोग इतने आराम से सो रहे हैं कि वो जगेंगे नहीं जब ईश्वर जब तक ना जगाए।
हम्म हम्म। अरे बिल्कुल हाँ हाँ हाँ।
उनकी गेट को तोड़ दिया गया।
हम्म हम्म।
ये क्या क्या दुश्मनी है, क्या दुश्मनी?
बिल्कुल नहीं, सब असामाजिक तत्व है समाज के।
नहीं नहीं, देखिए उनको भी ईश्वर सद्बुद्धि दे, इससे क्या होने वाला है, ये सब चीज़ों से कुछ नहीं होता है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
उनको चाहिए कि किसी चीज़ का संरक्षण हो रहा है, अरे दो बच्चे ही आके बैठते होंगे सुकून से कभी ना कभी यहाँ पे।
हम्म। बिल्कुल आते होंगे, शाम में खेलने आते होंगे, टहलने आते होंगे।
देखिए अब क्या है कि इस तरह की ज़मीनें हैं, आप कहीं पर भी भूमि को इस तरह से छोड़ देंगे तो लोगों के अंदर एक इस तरह लालच जगती है, वो धीरे धीरे काटना चालू करेंगे, आगे बढ़ना, और यही विवाद का एक कारण बनता है।
हम्म हम्म। हम्म। लालच। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म, रहने दीजिए। हम्म हम्म।
ठीक है, गढ़ इससे जस्ट हम 200 मीटर दूर अभी चलेंगे बाइक से, हाँ, वो उत्तर दिशा में है, ये कब्र जो है दक्षिण दिशा में ऊंचे पर है।
अच्छा वो गढ़वा कहाँ पे है? अच्छा हाँ हाँ
ये देखेंगे वो हाँ हाँ ये हाँ ये इसी तरह से।
हाँ। ऐज कंपेयर टू ये बहुत नीचा है। अच्छा,
तो ऐसे भी शासकों की या महत्वपूर्ण व्यक्तियों की कब्र या दरगाह जो है ना, हमेशा आप ऊपर देखेंगे।
ऊपर। तो ये है क्या बोलते हैं किंग ऑफ कश्मीर का आ, क्या बोलते हैं कि यहाँ पे कब्र है।
ये कब्र है और ये पूरा कब्रिस्तान है उन्हीं
और वो जो आ, कब्रिस्तान है पूरा, मतलब कि ये कितना एकड़ में था ये सर भाई?
चार एकड़।
लगभग चार एकड़ ज़मीन में ये कब्र है। और इसके बगल में जो बता रहे थे कि जहाँ पे बंदी बना करके रखा गया था। देखिए अभी मैंने आपको बेसबक जा कर के जो किंग ऑफ कश्मीर थे उनका मज़ार पे आपको वीडियो दिखाया। अब ये जो जगह है ये क्या बोलते हैं कि इस जगह का नाम है Kashmiri chak. आज़ादी के पहले लोग यहाँ पे बताते हैं कि पंद्रह बीस घरों का बस्ती हुआ करता था और उस बस्ती का नाम था Kashmiri chak. इसका बाउंड्री वगैरह हुआ, बाउंड्री में गेट भी था, लेकिन असामाजिक तत्वों ने गेट को तोड़ दिया है। अब क्यों तोड़ दिया है, क्या इससे दुश्मनी रही होगी, ये हमको नहीं पता है, लेकिन असामाजिक तत्वों ने यहाँ का भी गेट तोड़ दिया और किंग ऑफ कश्मीर के जो यहाँ पे मज़ार थे उसका भी गेट तोड़ दिया है। मतलब तो अगर एक एक लाइन में अगर कहा जाए तो असामाजिक तत्व यहाँ पे जो मतलब कि जो धरोहर है उसको नष्ट करने पे तुले हुए हैं। यहाँ पे भी एक मज़ार है। अब ये किनका मज़ार है? किंग ऑफ कश्मीर का मज़ार तो वहाँ पे था, लेकिन ये किसका मज़ार है इस पे भी क्या बोलते हैं कि मेरा एक सवाल बनता है, तो इसके भी बारे में हम चर्चा करेंगे। जो यासिर भाई हैं उन्हीं से वहाँ पे आ, क्या बोलते हैं कि छाया है, दूर दूर तक आपको आ, क्या वो पेड़ पौधा दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पे अगल बगल में सिर्फ एक ही पेड़ है। और यहीं पे हम वार्तालाप कर, पहले वो मस्जिद हुआ करता था जिसमें अभी लोग शायद दिखा दिया गौतम जी, वो मस्जिद हुआ करता था। और ये एक मज़ार है और उसके बगल में एक घर है, वहाँ पे एक आंटी रहती हैं, उनका शुक्रगुजार है कि चिलचिलाती धूप में वो पानी पिलाए। यासिर भाई यहाँ पे जो मज़ार है और काश क्या बोलते हैं कि Kashmiri chak गांव, Kashmiri chak गांव में सिर्फ एक मज़ार है या फिर ऐसे ऐसे और भी मज़ार है?
नहीं नहीं नहीं, Kashmiri chak गांव मैंने आपको भी हिस्ट्री बताई थी कि जब अकबर ने इनको आज़ाद किया तो रहने का एक स्थान दिया और उस स्थान का नाम Kashmiri chak और चक वंश के होने से वजह से Kashmiri chak इसका नामकरण हुआ।
हम्म। हाँ। चक नाम पड़ा, हाँ।
आज भी ये सरकार का रेवेन्यू लैंड है, राजस्व भूमि सुधार में आप देखेंगे तो रेवेन्यू लैंड है ये, यानी बड़े इंपॉर्टेंट गांव को इस तरह का वो मिलता है, हाँ हाँ, रेवेन्यू विलेज है ये।
हम्म। मिलता है, रेवेन्यू नाम मिलता है, हाँ। हम्म।
अब यहाँ कई मज़ारात थी, तो ये बुज़ुर्गों की मज़ार है। जब भी कोई शासक कहीं जाता है, निर्वासित ज़िंदगी जीता है, तो फिर वो अध्यात्म की तरफ चला जाता है, विशेषकर कोई कवि टाइप का आदमी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये यार अली बुज़ुर्ग की मज़ार है। हाँ, हर साल वार्षिक उर्स मैं यहाँ पे करवाता हूँ कि लोग आते हैं थोड़ा शहर से गांव की तरफ, तो अच्छा भी लगता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
बड़ा दुर्भाग्य है, मैंने इसमें गेट लगवाया था, इसको बाउंड्री वाउंड्री करवाया था थोड़ा ऊंचा, लेकिन इस गेट से क्या तकलीफ़ है लोगों को, <laughs> उसको भी लोग तोड़ देते हैं।
हम्म। हम्म।
वहाँ भी आपने देखा, पीर गौरी की दरगाह में भी देखा।
हर जगह तोड़ फोड़ दिया सब।
उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है ना, ये चीज़ हमेशा होती रहेगी।
हम्म।
क्योंकि आप छोटी मोटी चीज़ हर जगह होती है, इसके लिए लेके मैं बहुत ज़्यादा कंसर्न नहीं रहता हूँ और किसी को ब्लेम नहीं।
बिल्कुल। हम्म।
जैसे आप अभी कह रहे थे असामाजिक, मेरे शब्दों में वो सब हमारे सामाजिक है, सिर्फ ईश्वर उनको एक अच्छी सोच सद्बुद्धि दे। वो कोई श्रीलंका और पाकिस्तान से आए हुए लोग नहीं है <laughs> या बाहर से आए हुए लोग नहीं है, वो हमारे समाज के लोग हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर वो और शिक्षित हो और समझदार हो तो वो ऐसा काम नहीं करेंगे।
काम नहीं करेंगे। हम्म।
उनको भी लगेगा कि क्या है, कोई यहाँ दफन है, कोई सो रहा है, तो अब उसकी दीवारों को तोड़ के, उसके गेट को तोड़ के क्या मिलता है।
अच्छा, यहाँ पे किनका मजार, क्या बोलते हैं कि मजार है?
ये यार अली बुज़ुर्ग है, सूफ़ी संत हैं, उनका मज़ार है।
हम्म। हम्म।
और भी मज़ारात थे, देखिए जैसे छोटे से कच्चे मज़ार हैं, बगल में उस साइड में भी कब्रिस्तान है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये Kashmiri chak गांव में आज़ादी से पहले मेरे परिवार के लोग यहाँ पर रहते थे।
हम्म।
मेरे दादा डॉक्टर अब्दुल रशीद खान, वो बहुत ही फेमस डॉक्टर थे।
हम्म। हम्म।
उस समय में वो घोड़े से चलते थे, लोगों का इलाज करते थे।
हम्म।
आज भी कम से कम इस गांव या आसपास के गांव में हाँ हाँ पाँच सौ लोग ऐसे ज़िंदा होंगे मिनिमम जो अभी भी सौ साल के हैं, जिन्होंने उनको देखा, उनसे इलाज करवाया है।
हाँ, बगल में बेसबक के एक बुजुर्ग बता रहे थे कि मेरे पिताजी को वही बचाए थे। हम्म।
बड़ी शांत और बड़ी प्रेम वाला गांव था। वो तो दुर्भाग्य रहा देश का, एक समय में उन्माद फैला और कुछ उन्मादी लोग उसका फ़ायदा उठाते हैं, तो हम लोग यहाँ से मतलब विस्थापित हो गए, माइग्रेट हो गए। हमारे दादा कुछ आहत हुई चीज़ें तो छोड़कर चले गए।
माइग्रेट। हम्म। हम्म।
खैर पुरानी यादें हैं, पुरानी चीज़ हैं। सरकार को चाहिए कि इसको संरक्षित करे। ये भी भूमि जो है बिहार राज्य सुन्नी वक्फ बोर्ड में निबंधित भूमि है, रजिस्टर्ड है।
संरक्षित कर। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें होना कि कभी रोड बन जा रही है, कभी कोई बढ़ रहे हैं, कभी किसी ने खेत काट लिया, इस तरह का विवाद होता रहता है। जब तक इसका कंप्लीट सॉल्यूशन है कि आप इसकी बाउंड्री करवा दें।
घेराबंदी कर दीजिए। हाँ।
आपने देखा ना वो गढ़ जहाँ उसको कैद किया गया था, रखा गया, सरकार ने उस गढ़ का संरक्षण करवा दिया है वहाँ पे।
हाँ। हाँ। हाँ, कि गढ़ में कुछ बेशकीमती सामान निकल सकता है।
हाँ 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 हाँ, जिसकी वजह से थोड़ा मोड़ा कुछ हो सकता है, किसी को तकलीफ़ हो रही है।
हाँ। हाँ।
हर साल हम लोग आते हैं, इसी तरह दीवार टूटा देखते हैं, तो बड़े दिल में ठेस पहुंचता है कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री और सरकारी लोग, डीएम साहब चाहते हैं कि बहुत प्रेम से लोग रहे और सब संरक्षित रहे, सब सुरक्षित रहे, सब धर्मों का सम्मान हो।
हम्म। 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 हम्म।
तो आखिर कौन सा गुनाह है, कौन सी खता है?
हम्म।
मैं तो कहता हूँ कि मैं किसी से ये भी लड़ने नहीं जा रहा हूँ कि एक बित्ता तुम्हारा है कि एक बित्ता मेरा है।
मेरा है, जितना उतना ही संरक्षित कर दो।
जो बच रहा है उस पर हल निकाल लो, प्रेम से बैठ लो और उसको घेर दो।
हाँ।
फिर कौन सा लफड़ा है भाई, इसको घेरा जाए, आगे इस तरह का विवाद ना उत्पन्न हो किसी वजह से।
हाँ। ना हो, बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
लोग आए, मैं तो कहता हूँ कि सरकार इस पर अगर मेरी बात आपके चैनल के माध्यम से मेरे माननीय मुख्यमंत्री महोदय तक पहुंचती है, जिन्होंने पूरे विकास का एक मॉडल पूरी दुनिया और देश को दिया है, उनका ये गृह ज़िला नालंदा है।
हम्म।
और हाँ, और बहुत ही खुशी की बात है कि ये बगल वाला खेत और ये गांव जो है हमारे माननीय सांसद कौशलेंद्र जी का है।
बगल में सांसद महा महोदय का भी घर है। हाँ। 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 हाँ।
ठीक है, मैं उनसे मिलने भी गया था, बड़े अच्छे व्यक्ति हैं।
हाँ। हाँ।
तो उन लोगों को भी चाहिए कि इसको किसी तरह घेराबंदी कर दे।
घेराबंदी कर दिया जाए। देखिए ये Kashmiri chak गांव है और इसी Kashmiri chak गांव में क्या बोलते हैं कि किंग ऑफ जो कश्मीर थे उनके कोई सगा संबंधी, उनके कोई परिवार के लोग यहाँ पे रहा करते थे और अब वो दिन बहुत पुराना हो गया, अब यहाँ पे कोई नहीं रहते हैं।
तो यही सरकार से उम्मीद है।
एक क्या बोलते हैं कि जो आंटी रहती हैं वही देखभाल करती हैं। एक समय था कि यहाँ पे कश्मीर के मुख्यमंत्री शेख अब्दुल्ला है ना, शेख अब्दुल्ला जी आए थे और वो जो किंग ऑफ कश्मीर का मज़ार है उसका घेराबंदी के लिए, ये जो पूरे इलाके में जो जो मतलब कि उनका कब्र है, जो जो उनका मज़ार है, उनका घेराबंदी के लिए नीतीश कुमार से गुहार लगाए थे। ट्विटर पे ट्विटर वार चला था। यहाँ के क्या बोलते हैं कि उस समय के तत्कालीन डीएम साहब भी आए थे, एसपी साहब भी आए थे, डीएसपी साहब भी आए थे, सभी लोग आए। लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि अभी तक इसका घेराबंदी नहीं हो सका। यहाँ के जो लोग हैं, जो इस धर्म से जुड़े हुए लोग हैं या फिर जो इतिहास में थोड़ा सा रुचि रखते हैं, वो लोगों का भी मानना है कि इसका घेराबंदी हो जाए तो ये जो ऐतिहासिक जगह है इसका जो संरक्षण है वो बरसों बरसों तक चलेगा और लोग इसको देखेंगे। बाकी इस गांव के ऊपर आप क्या सोचते हैं, किंग ऑफ कश्मीर के बारे में जो बखान बताया हमारे यासिर भाई, इनके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम ऐसे ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाते रहते हैं और आगे भी करवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Nalanda dastak. धन्यवाद।